नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जनजातीय महोत्सव में छत्तीसगढ़ सीएम पहुंचे। Jharkhand जनजातीय महोत्सव में छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल को वृक्ष देकर सीएम श्री सोरेन ने छत्तीसगढ़ सीएम श्री बघेल को सम्मानित किया। वहीं छत्तीसगढ़ सीएम श्री बघेल ने कहा कि छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मध्य प्रदेश देशों को ऑक्सीजन और ऊर्जा देने का काम Jharkhand करता है। अपने संबोधन में छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल ने कहा है कि मैं Jharkhand की वीर भूमि को नमन करता हूं। Jharkhand के वीर पुरुषों ने देश की आज़ादी के साथ साथ Jharkhand की अस्मिता और सम्मान की लड़ाई लड़ी। उन्होंने कहा कि 9 अगस्त का दिन दो कारणों से महत्वपूर्ण है। पहला, इसे विश्व आदिवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं दूसरा कारण यह है कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने 9 अगस्त को ही अगस्त क्रांति के रूप में करो या मरो का नारा दिया था। उन्होंने कहा है कि देश की रक्षा के लिए आदिवासी नेतृत्व कभी पीछे नहीं रहा है। Jharkhand में 16 अगस्त तक बारिश। Jharkhand में अगले छह दिनों तक बारिश की संभावना है। मौसम केंद्र रांची ने 16 अगस्त तक राज्य के सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। वहीं 13 अगस्त को राज्य के मध्य और दक्षिणी भागों तथा 14 अगस्त को राज्य के दक्षिणी, पश्चिमी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। बता दें, पिछले दो दिनों से करीब करीब पूरे Jharkhand में अच्छी बारिश हो रही है। राज्य के ऊपर एक विक्षोभ बना हुआ है, इस कारण बारिश हो रही है। 12 को इसे थोड़ा कमजोर होने की उम्मीद है। इसके बाद एक और विक्षोभ बन रहा है, इस कारण 16 अगस्त तक अच्छी बारिश हो सकती है। सीएम हेमंत सोरेन सैंतालीस साल के माता पिता से लिया आशीर्वाद। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सैंतालीस साल के हो गए हैं। 10 अगस्त 1975 को जन्मे हेमंत सोरेन राज्य के दूसरी बार मुख्यमंत्री के तौर पर राज्य के विकास में महती भूमिका निभा रहे हैं। बुधवार को जन्मदिन के अवसर पर सीएम श्री सोरेन अपने पिता गुरुजी शिबू सोरेन और मां रूपी सोरेन से आशीर्वाद लिया। बता दें, माता पिता से आशीर्वाद लेते हुए गुरुजी सह राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन ने कहा है कि राज्य के गरीब, शोषित, वंचित आदिवासियों और मूलवासियों के हक अधिकार के लिए Jharkhand का बेटा हमेशा कार्य करता रहेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि राज्य के विकास को लेकर निरंतर प्रयत्नशील रहने वाले हेमंत की दूरदृष्टि से राज्य का बेहतर विकास होगा। Jharkhand में स्कूली बच्चों के लिए हिंदी लेखन प्रतियोगिता। Jharkhand में हिंदी लेखन के प्रति रुचि बढ़ाने के लिए निबंध व लघु कथा लेखन प्रतियोगिता आयोजन की जाएगी। स्वतंत्रता के 75 वर्ष उपलब्धियों और चुनौतियों विषय पर यह प्रतियोगिता होगी। राज्य के स्कूली छात्र छात्राओं में हिंदी रचना को प्रोत्साहित करने के लिए लघु कथा लेखन प्रतियोगिता का आयोजन होगा। लघु कथा का विषय शिक्षा और समाज से जुड़ा होगा।
निबंधन प्रतियोगिता में पहले, दूसरे और तीसरे स्थान के विजेताओं के बीच सात हज़ार, पाँच हज़ार और तीन हज़ार रुपये पुरस्कार दिए जाएंगे। बता दें, Jharkhand के निवासियों में हिंदी लेखन के प्रति अभिरुचि बढ़ाने के लिए कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग Jharkhand रांची के तत्वावधान में आयोजित निबंधन प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए प्रविष्टियां आमंत्रित की जाती है। इस प्रतियोगिता के लिए निबंधन का शीर्ष है स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष उपलब्धियों और चुनौतियाँ। निबंधन सर्वथा मौलिक तथा अप्रकाशित। इसके लिए लेखक को एक अपनी रचना के साथ एक घोषणा पत्र भी समर्पित करना होगा, जिसमें ईमेल सहित पूरा पता तक संपर्क मोबाइल नंबर अंकित हो। किसान पोर्टल पर अपलोड होगा भूमि अभिलेख। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभुक किसानों को भूमि अभिलेख पीएम किसान पोर्टल पर अपलोड करना है। रांची जिला में इस योजना के लाभुकों की संख्या एक लाख पचहत्तर हजार है। जिला कृषि पदाधिकारी विकास कुमार ने बताया है कि योजना के लाभुक किसानों को भूमि अभिलेख का सत्यापन अंचल कार्यालय से कराना है। इसे लेकर किसानों को कहा जा रहा है, पर अभी तक अपेक्षित प्रगति नहीं हुई है। फिर से इसको लेकर लाभुक किसानों को सूचित किया गया है। बता दें, भूमि अभिलेख एक ऐसा शब्द है जिसमें भूमि के पंजीकरण, अधिकारों के रिकॉर्ड, किराएदारी और फसल निरीक्षण रजिस्टर, उत्परिवर्तन रजिस्टर, विवादित मामलों के रजिस्टर आदि शामिल हैं। इसके अलावा आकार, उस जमीन की मिट्टी के बारे में भूगर्भीय जानकारी भी मिलती है। साथ ही साथ भूमि के प्रकार और सिंचाई संबंधित आर्थिक जानकारी मिलती है। महिला सशक्तिकरण की मिसाल बनी गुमला की मंजू उरांव। गुमला जिला अंतर्गत सिसई प्रखंड के शिवनाथपुर डहू टोली गांव में खेतों में ट्रैक्टर से हल चलाकर महिला सशक्तिकरण की मिसाल पेश करने एवं परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत करने वाली आदिवासी महिला किसान मंजू उरांव को केंद्रीय राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा की ओर से सम्मानित किया गया। इस मौके पर मंजू को अंग वस्त्र एवं मोमेंटो दिया गया। दूसरी ओर जिला कृषि पदाधिकारी के निर्देश पर बैंक ऑफ इंडिया सिसई शाखा से मंजू को एक लाख रुपए का केसीसी लोन बुधवार को स्वीकृत किया गया। Hemant सरकार पूरी तरह से स्थिर, जगरनाथ महतो। Jharkhand में मंत्रिमंडल विस्तार की अटकलों पर सूबे के शिक्षा एवं मद्य निषेध मंत्री जगरनाथ महतो ने विराम लगाया है। बोकारो के बेरमो में खास बातचीत में उन्होंने कहा कि Jharkhand में Hemant सरकार पूरी तरह से स्थिर है। सरकार गिराने या गिराने की फिलहाल अब कोई स्थिति नहीं रह गई है। अब ऐसा कुछ नहीं है। अब मामला पूरी तरह शांत हो चुका है। सरकार गिराने के मामले में आगे पीछे करने वाले चुनाव में जनता ऐसे लोगों को पर्दाफाश कर देगी।
Jharkhand छत्तीसगढ़ के 22 ठिकानों पर ईडी का छापा। बांग्लादेश से कोलकाता के रास्ते रायपुर तक अवैध तरीके से विदेशी सोना व अन्य धातु की तस्करी के मामले में ईडी ने तीन दिनों तक Jharkhand के एक व छत्तीसगढ़ से इक्कीस ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की। इस छापेमारी में ईडी ने एक पॉइंट चार एक करोड़ रुपए नकदी के अलावा 16 किलोग्राम सोने के जेवरात व बिस्कुट तथा छह सौ इकहत्तर किलोग्राम चांदी की बरामदगी की है। यातायात के नियम में सुधार के लिए 20 जिलों में डीएसपी तैनात। Jharkhand के चार जिले रांची, धनबाद, जमशेदपुर और बोकारो की तरह ही अन्य सभी 20 जिलों में एक एक डीएसपी को सड़क सुरक्षा एवं यातायात संबंधित मामलों के लिए नोडल पदाधिकारी बनाया जा रहा है। बता दें, कुछ जिलों में डीएसपी मुख्यालय तो कहीं कहीं डीएसपी सीसीआर को इसकी ज़िम्मेदारी सौंपी जा रही है। इससे संबंधित प्रस्ताव पुलिस मुख्यालय ने गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव को भेजा है। राज्य स्तर पर नोडल अफसर की ज़िम्मेदारी जंगल वारफेयर स्कूल नेतरहाट के डीआईजी को दी गई है, जो एडीजी अभियान के माध्यम से डीजीपी को अपनी रिपोर्ट देंगे। शिल्पी नेहा तिर्की बनना चाह रही मंत्री रामेश्वर उरांव। Jharkhand के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने पश्चिम बंगाल के हावड़ा में कांग्रेस के तीन विधायक के भारी कैश के साथ पकड़े जाने के बाद पार्टी के अंदर जारी खींचतान और भ्रम के लिए कुछ विधायकों की महत्वाकांक्षा को जिम्मेवार ठहराया है। उन्होंने घर का भेदी लंका ढाह का ज़िक्र करते हुए कहा है कि यहाँ कांग्रेस को बाहर से ज़्यादा अंदर से खतरा है। अंदर के लोग ही भ्रम फैला रहे हैं कि मंत्रियों को बदला जाएगा। पहली बार विधायक बनने वाले भी मंत्री बनना चाहते हैं। इस महत्वाकांक्षा की कोई दवाई नहीं है। धन्यवाद।